आप सभी आशा आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का हमारे आंगनबाड़ी न्यूज़ चैनल में स्वागत है। हमें जो खबर लेकर आए हैं, आशा आंगनबाड़ी बहनों के लिए एक बहुत बड़ी जो है कि दुखद खबर निकल कर आ रही है। बहुत ही बड़ी जो है कि ये खबर निकल कर आ रही है। तो आइए इसको पूरे विस्तार से देखते हैं ये खबर क्या निकल कर आ रही है, कैसे हो रहा है। तो स्क्रीन पे हेडलाइन दिख रहा होगा कि सरैया में सेविका ने की खुदकुशी, पति ने लगा ली फांसी। तो आंगनबाड़ी सेविका ने खुदकुशी कर ली, उसके बाद जो है कि पति ने भी जो है कि फांसी लगाकर अपनी जान गंवा दी। तो ये जो है कि बिहार राज्य से जो है कि खबर निकल कर आ रही है। तो आइए इसको देखते हैं जी इसमें मामला क्या था और कैसे क्या हुआ है, सारी बातें पूरे डिटेल से हम देखेंगे। जैसा कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि मुजफ्फरपुर सरैया थाना क्षेत्र के रामपुर मांगो गांव में दंपति ने खुदकुशी कर ली। सेविका पत्नी से पहले जहर पदार्थ खा लिया, उसकी मौत के बाद पति ने भी घर में फांसी लगाकर जान गंवा दी। घटना के बाद लोग तरह तरह की चर्चाएं करते रहे, वहीं स्वजनों में कोहराम मच गया। कि आंगनबाड़ी केंद्र जाने से पहले सेविका ने जहरीला पदार्थ खा लिया था। केंद्र पहुंचने पर उनकी स्थिति बिगड़ने पर चिकित्सालय के पास पहुंचाया गया, वहां इलाज के दौरान मौत हो गई। इसकी जानकारी होते ही पति संतोष कुमार ने भी घर में फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। पत्नी के शव घर पर पहुंचने पर पति की खोज हुई तो पंखे से लटका मिला दंपति के दो अबोध बच्चे, एक पुत्र और एक पुत्री। घटना के बाद स्वजनों में कोहराम मच गया। वहीं लोग तरह तरह की चर्चाएं करते रहे। कुछ लोग पारिवारिक विवाद भी घटना होने का चर्चा करते हैं। फिलहाल अभी घटना का कोई स्पष्टीकरण कारण नहीं आया है। तो हम आप बता दें कि बताया जा रहा है कि आंगनबाड़ी सेविका जो है कि आंगनबाड़ी केंद्र पहुंचने से पहले जो है कि जहरीला पदार्थ खा चुकी थी। वहां पहुंचने पर उनकी स्थिति बिगड़ने पर जो है कि चिकित्सालय पहुंचाया गया, जिसमें इलाज के दौरान वो जो है कि उनकी मौत हो गई। लेकिन अभी तक इसका कोई स्पष्टीकरण कारण नहीं बताया जा रहा है और नहीं आया है कि किस वजह से ये जो है कि घटना का ऐसा अंजाम मिला है और ये जो है कि घटना कैसे घटित हुई है। तो ये आंगनबाड़ी बहनों के लिए बहुत ही बड़ी दुखद खबर निकल कर आ रही है बिहार राज्य के मुजफ्फरपुर से। तो ये आज की खबर जो है कि बड़ी निकल कर आ रही थी, जो हम आपको पूरे विस्तार से दिए हैं। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और अन्य बहनों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि अन्य बहनों तक भी ये खबर पहुंच सके। आगे भी इस तरह के खबरों के साथ अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।